नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका IAS Prep पर। खंड शिक्षा अधिकारी की एक वैकेंसी आई है और ये जो ब्लॉक लेवल पर शिक्षा के अधिकारी होते हैं, जिनको आप डिप्टी साहब के नाम से भी जानते हैं और अन्य बहुत सारे नामों से जानते हैं, तो इनको Block Education Officer BEO के नाम से भी जाना जाता है। ये वैकेंसी है, कई सालों के बाद में आई है। 2003 के आसपास ये वैकेंसी एक बार आई थी शायद, और उसके बाद में ये अब आई है। काफ़ी लोग इसका इंतज़ार कर रहे थे और सबसे अच्छी बात है कि इसको यूपीपीएससी करा रहा है, है ना। यूपीपीएससी इसको कंडक्ट करा रहा है, तो इसमें थोड़े से जब यूपीपीएससी कराता है तो फेयर होने के चांसेस रहते हैं कि 100% ये फेयर होगा। बाकी तो और जो आयोग हैं उनकी स्थितियां तो बड़ी खराब हैं। अब इसमें एक मुद्दा चल रहा है कि कौन इसमें फॉर्म भर सकता है। इसकी जो शैक्षिक अर्हता है फॉर्म भरने की, उस पर बात चल रही है कि कौन फॉर्म भर सकता है। कई आरटीआई पड़ी और आरटीआई में यह स्पष्ट हुआ, अभी आयोग ने एक आरटीआई का जवाब दिया है तो उसमें यह स्पष्ट कर दिया है कि कौन फॉर्म भर सकता है। कई लोगों ने जो फॉर्म भरे हैं उनका रिजेक्ट भी हो जाएगा। इस पे हम चर्चा करेंगे, साथ में इसके syllabus और पास करने की क्या रणनीति होती है और आपके लिए यहाँ पे क्या कार्यक्रम चलेंगे, इन सारी चीजों पे हम यहाँ पर चर्चा करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं ये फॉर्म को भर कौन सकता है। इसमें स्पष्ट तौर पर यह लिखा गया कि भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से शिक्षा शास्त्र में स्नातक उपाधि या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता, और यदि स्नातक उपाधि शिक्षा शास्त्र में ना हो तो राजकीय प्रशिक्षण विद्यालय या अराजकीय बेसिक प्रशिक्षण विद्यालय में रजिस्ट्रार विभागीय परीक्षाएं उत्तर प्रदेश द्वारा प्रदत्त एलटी डिप्लोमा, ये इन्होंने इसमें लिख दिया। इसी में कंफ्यूजन हो गया, लोगों को लगा कि जिनका बीए एमए में शिक्षा शास्त्र है वो भी फॉर्म भर सकते हैं, साथ में जो बीएड वाले हैं वो तो अर्ह है ही हैं। ये सारे कंफ्यूजन हो रहे थे। यहां पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि आयोग ने इसको स्पष्ट किया। अब स्थिति यह है, जो स्थिति है आयोग ने जो जवाब दिया है उसकी पहले मैं बात कर लूं, जिससे कि यह स्पष्ट हो जाए कि कौन फॉर्म भर सकता है, उसके बाद में आगे की हम बातें करते हैं। आयोग ने एक आरटीआई के जवाब में कहा कि खंड शिक्षा अधिकारी परीक्षा 2019 का जो विज्ञापन जारी हुआ है उसमें देखिए इन्होंने कहा है कि भारत में, यहां पर देखिए, भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से शिक्षा शास्त्र में उपाधि या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता में, यानी कि इसका अर्थ ये समझा रहे हैं कि इस अर्हता में कौन है, शिक्षा शास्त्र में स्नातक उपाधि का तात्पर्य बीएड से है, ठीक है। यानी कि इसमें एक चीज ये क्लियर है कि बीएड वाले फॉर्म भर सकते हैं, जो कि पहले से भी क्लियर थी कि जिनका भी बीएड है, बीएड वाले फॉर्म इसमें भर सकते हैं, कोई डाउट नहीं है। तो जो भी बीएड वाले हैं वो तैयार हो जाएं। दूसरी चीज इसमें फिर आगे क्या लिखी हुई है कि उक्त के अतिरिक्त, यहां से पढ़िए, उक्त के अतिरिक्त जो बीएड अर्हता धारित नहीं करते, रजिस्ट्रार विभागीय परीक्षाएं उत्तर प्रदेश द्वारा एलटी डिप्लोमा धारित करते हैं, वह भी उक्त पद के लिए पात्र होंगे। अब ये एलटी डिप्लोमा रजिस्ट्रार क्या है, तो यहां पर मैं स्पष्ट करना चाहता हूं कि ये 1999-2000 तक, 1999 2000 तक, ये सन की बात मैं कर रहा हूँ, रजिस्ट्रार्ड ये विभागीय परीक्षाएँ जो है ये इलाहाबाद में था और वहाँ से एलटी डिप्लोमा की डिग्री दी जाती थी, लेकिन अब ये बंद हो चुका है। अगर किसी के पास उस समय की डिग्री है और वो एज लिमिट जो है यानी कि 40 साल तक का जो दिया गया है, फिर 5 साल की जो छूट दी जाती है जो लोग पहले से नौकरी में होते हैं, तो उनके बारे में अगर उनके पास ये है तो उनके बारे में तो ये लागू होता है। लेकिन अगर आज के बारे में इसकी बात करें, वर्तमान समय के बारे में, तो वर्तमान में ऐसी कोई डिग्री नहीं दी जाती है। इस तरह से यह स्पष्ट हो गया कि बीएड वाले ही ये भर सकते हैं फॉर्म। जो लोग शिक्षा शास्त्र में स्नातक हैं या वो सोच रहे थे कि शिक्षा शास्त्र में परास्नातक हैं, वो भर देंगे फॉर्म। साथ में बहुत सारे लोग ऐसे थे ना जिन्होंने बीटीसी कर रखी है, बीटीसी वाले सोच रहे थे कि भर देंगे, तो ना तो इसमें बीटीसी है, ना इसमें जो एजुकेशन से बीए वगैरह किए हुए हैं वो हैं, ये ऐसे कोई लोग नहीं है। फिलहाल वर्तमान में जो चल रहा है, वर्तमान में बीएड जिनको बीएड है जिनके पास डिग्री, वही लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल स्पष्ट तौर पर आप जान लीजिए। इसके अलावा इसमें दिया हुआ है कि देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी का कार्यकारी ज्ञान होना चाहिए, यानी हिंदी लिखना पढ़ना आपको आना चाहिए। साथ में जिनके पास राजकीय बेसिक प्रशिक्षण विद्यालय में बेसिक शिक्षा में एलटी डिप्लोमा हो, जिनके पास भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विद्यालय बोर्ड या किसी अन्य राज्य सरकार के शिक्षा विभाग में बेसिक प्रशिक्षण के लिए किसी विशेष पाठ्यक्रम का प्रमाण पत्र या उपाधि या डिप्लोमा हो, तो ये सब उसी जो स्पष्टीकरण इन्होंने दिया है उसमें ये शामिल हो गया है ना, जो रजिस्ट्रार्ड वाली बात की गई थी और सब, ये कुछ नहीं, ठीक है। तो कुल मिला के बीएड वाले जो हैं वो इसमें फॉर्म भर सकते हैं। अधिमानी में इन्होंने कहा अन्य बातों के समान होने पर ऐसे अभ्यर्थियों को अधिमान दिया जाएगा जिसने प्रादेशिक सेना में दो वर्ष की न्यूनतम अवधि तक सेवा की हो, तो इनको लाभ मिलता है, वेटेज मिलता है, और साथ में एनसीसी का बी प्रमाण पत्र जिनके पास हो उनको मिलता है। इसमें इनको नंबर का वेटेज मिल जाता है, लगभग पांच नंबर का कुछ होता है, ठीक है। तो ये चीजें स्पष्ट हो गई कि कौन इसमें फॉर्म भर सकता है। एज लिमिट वही मैंने जो बताया है कि 40 साल दी गई है, और जो छूट दी जाती हैं अन्य अन्य लोगों को अलग अलग, तो वो सारी छूटें भी इसमें प्रदान की गई हैं, ठीक है। तो आगे अब हम इसमें बात कर लेते हैं। आगे की बात यह है कि इसका जो प्रारंभिक परीक्षा का SYLLABUS है वो हम देख लेते हैं, और मुख्य परीक्षा का SYLLABUS है उसको देखेंगे। प्रारंभिक परीक्षा पे ज़्यादा ध्यान देंगे क्योंकि अभी प्रारंभिक परीक्षा ही होने वाली है, और मुख्य परीक्षा का भी SYLLABUS हम साथ में देख लेंगे, जिससे हमको पता चल जाएगा कि कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो कि प्रारंभिक परीक्षा में हम अच्छे से पढ़ें तो मुख्य परीक्षा में भी हमको लाभ मिलने वाला है। प्रारंभिक परीक्षा जो होगी, ये सबसे पहले तो आप जान लीजिए कि ये 120 प्रश्न इसमें आएंगे, और ये जो परीक्षा है ये 300 मार्क्स की होगी, दो घंटे की परीक्षा होगी। जो इसका पाठ्यक्रम है, जैसे यूपी कमीशन का अन्य परीक्षाओं का पाठ्यक्रम होता है उस तरीका का कुछ पाठ्यक्रम यहाँ पे बनाया गया है। और जब लोअर सबॉर्डिनेट की परीक्षा यूपी कमीशन कराया करता था, सेम वही पाठ्यक्रम यहाँ पर फॉलो किया गया है। पहला टॉपिक इसमें सामान्य विज्ञान है, तो इसमें विज्ञान में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के प्रश्न पूछे जाएंगे। और भारत का इतिहास यहाँ पर लिखा गया है, तो इसमें प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत, आधुनिक भारत, कभी-कभी कुछ एक प्रश्न विश्व से भी पूछ लिए जाते हैं इतिहास से, तो ये आपको इसमें पढ़ना है। और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन अलग से इसमें दिया होता है, यानी कि जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन है उसको सही से आपको पढ़ना है, उसका यहाँ पे भी वेटेज ज्यादा रहेगा। भारतीय राजतंत्र, अर्थव्यवस्था और संस्कृति इसमें दी हुई है। ऐसे भारतीय कृषि, वाणिज्य एवं व्यापार, तो एग्रीकल्चर लोअर सबऑर्डिनेट की परीक्षा में भी पूछा जाता था, यहाँ पर भी इसमें दिया गया है, यानी कि दो चार प्रश्न यहाँ पे मिलने ही वाले हैं आपको। जनसंख्या, पारिस्थितिकी एवं नगरीकरण भारतीय परिप्रेक्ष्य में, ये भी यहाँ पर पूछा जाएगा। और ये एक ऐसा पोर्शन होता है जहां पर अच्छे से तैयारी कर ली जाए, हम इसको अच्छे से आपको कराएंगे बहुत अच्छे से। यहाँ पर मैं क्लास स्टार्ट करने वाला हूँ और वो चीजें अच्छे से फॉलो करके की जाएंगी तो इसका लाभ निश्चित तौर पर मिलेगा। बाद में है विश्व भूगोल तथा भारत का भूगोल, प्राकृतिक संसाधन। तो विश्व भूगोल हो, भारत का भूगोल हो, इसमें जो भी पीसीएस में आप syllabus पढ़ते हैं उस तरीके का syllabus यहाँ पर पढ़ना है। और इस बार का जो अपर सबऑर्डिनेट का पेपर रहा है उसमें आप देखिए कि बड़े टफ क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ऐसे क्वेश्चन से भी निपटने के लिए आप तैयार रहिए, क्योंकि जब आयोग कुछ नया पहल करता है तो अपने सारे एग्जाम्स में उसको लागू करता है। तो घबराना नहीं है, लेकिन मेहनत कुछ नए तरीके से, अच्छे तरीके से हमको करनी ही पड़ेगी, क्योंकि यूपीपीसीएस का जो ये पेपर हुआ है, यूपीपीसीएस 2019 का प्री का, इसमें बहुत कुछ सीखने को मिला है कि पेपर का स्टैंडर्ड वो कैसा बढ़ा रहे हैं, तो उस लिहाज से इसकी तैयारी करनी पड़ेगी। बाजारू सामग्री हल्के फुल्के अध्ययन से केवल पुराने प्रश्न पत्रों को देखकर आप काम चलने वाला नहीं है। फिर बात आती है नौवें टॉपिक की, और यहाँ पे दिया हुआ है सामान्य बौद्धिक एवं तार्किक क्षमता। तो जो रीजनिंग है उसके प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे और बहुत कठिन ये नहीं होती है जो कमीशन पूछता है। फिर है उत्तर प्रदेश की शिक्षा, संस्कृति, कृषि, उद्योग, यानी कि यूपी स्पेशल का भी अच्छा खासा इसमें योगदान रहेगा और कम से कम 10-15 प्रश्न यहाँ से पूछा जा सकता है। तो यूपी स्पेशल बहुत अच्छे से आप अगर तैयार कर लीजिए तो ये क्वेश्चंस गलत नहीं होंगे। और फिर मैथ का भी कुछ पोर्शन है, प्रारंभिक गणित, हाई स्कूल स्तर, अंकगणित, बीजगणित, रेखा गणित। तो कुल मिलाकर यहाँ पर देखा जाए रीजनिंग और मैथ के कम से कम 15 से 20 प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे। बाकी 100 प्रश्न जो हैं वो जीएस के रहेंगे, जैसे कि अन्य परीक्षाओं में, और खास करके लोअर सबऑर्डिनेट के जो पुराने साल के पेपर हैं उनमें जैसा पूछा जाता था वो यहाँ पर पैटर्न अपनाया जाएगा। आगे हम बात करें तो मुख्य परीक्षा का जो पाठ्यक्रम है वो भी आयोग ने जारी <clears throat> कर ही दिया है, तो उसकी भी बात हम कर लेते हैं। फिर मुख्य परीक्षा में दो अनिवार्य प्रश्न पत्र ये कह रहे हैं कि होंगे, और ये जो दो अनिवार्य प्रश्न पत्र हैं उसमें सामान्य अध्ययन और दूसरा है सामान्य हिंदी एवं निबंध, यानी कि एक पेपर ये लेंगे जीएस का और दूसरा पेपर जो होगा उसमें जनरल हिंदी, सामान्य हिंदी रहेगी, और साथ में इसी में क्या पूछा जाएगा, एस से भी पूछ लिया जाएगा। अब याद करिए लोअर सबऑर्डिनेट का जो मेंस का एग्जाम हुआ करता था पहले, वही सेम पैटर्न यहाँ पर अपनाया गया है। यहाँ पर एक चेंज और एक स्पष्टीकरण इन्होंने दे दिया है कि जो सामान्य अध्ययन का जो ये पहला वाला पेपर होगा, इस पेपर के अंतर्गत 40 प्रश्न पूछेंगे ये, और 40 प्रश्न जो ये पूछेंगे उसमें इन्होंने कहा है कि 10 प्रश्न सामान्य उत्तरीय होंगे, जिसमें 125 शब्दों के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और इनका 10 अंक होगा। ठीक है, तो 10 प्रश्न 10-10 अंक के ये कह रहे हैं, और उसके बाद में 10 प्रश्न होंगे लघु उत्तरीय जो 50 शब्दों के होंगे और इनके लिए 6 अंक निर्धारित होंगे। तो 10 प्रश्न जो पूछे जाएंगे वो 6 अंक के, यानी कि 100 नंबर ये ऊपर वाले में हो गए और 60 नंबर ये हो गए। और फिर ये कह रहे हैं कि अगला जो एक खंड सा होगा उसमें 20 प्रश्न पूछे जाएंगे अति लघुत्तरीय, जो 25 नंबर के, सॉरी 25 शब्दों की शब्द सीमा होगी और 2 नंबर के होंगे। तो 20 प्रश्न ये 2 नंबर के पूछे जाएंगे और इस तरह से 40 नंबर ये हो गया। तो टोटल आपका ये 200 अंक का जीएस का पेपर हो गया, ये होगा। तो इसमें हर तरीके के प्रश्नों पर हम जब प्रारंभिक परीक्षा पास कर लेंगे उस पर फिर एक कोर्स आएगा और सही से उस पर डिस्कशन होगा और ये आसानी से परीक्षा आप पास करने योग्य हो जाएंगे मुख्य परीक्षा को। पहले हम प्रारंभिक परीक्षा की बात करेंगे, प्रारंभिक परीक्षा पे चर्चा करेंगे। जो सामान्य अध्ययन का पाठ्यक्रम है वो लगभग वही प्री वाला पाठ्यक्रम है, लेकिन एक चीज इसमें जोड़ दी गई है और वो है ये 10 नंबर जो टॉपिक दिया हुआ है शिक्षा में अद्यतन विकास, तो इसके लिए अलग से मटेरियल हमको पढ़ना पड़ेगा। बाकी सारे मामले वैसे ही हैं, जो इशूज दिए हुए हैं वो जो प्री परीक्षा में दिए थे वही हैं। अंतर यही है कि पहले आपको ऑब्जेक्टिव तैयार करना पड़ेगा और यहाँ पे लिखने की आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ये तो सारा लिखित पेपर होगा, ठीक है ना। आगे हम बात करते हैं निबंध के पेपर की और सामान्य हिंदी के पेपर की। ये 200 अंक का टोटल पेपर होगा और इन 200 अंकों में 100 अंक का आपका हिंदी का पेपर होगा और 100 अंक का आपका निबंध का पेपर होगा। 100 अंकों में जो हिंदी का पेपर होगा इसके इन्होंने 4 पार्ट दिए हुए हैं। पहला तो इसमें है वही अपठित गद्यांश संक्षेपण, जो अक्सर मेंस परीक्षा में जो यूपी कमीशन की होती है हर जगह हिंदी में पूछा जाता है। फिर दूसरा है ड्राफ्टिंग वाला पोर्शन जिसमें लेटर्स पूछे जाते हैं और ये बहुत सटीक नंबर पाने का पोर्शन होता है, जहां पर आप अगर सटीक लिख देते हैं, बना देते हैं प्रारूप और इन चीजों पे ध्यान देते हैं तो आपको मैथ की तरह पूरे के पूरे नंबर मिल जाते हैं। तीसरा यहाँ पे है वाक्यों का हिंदी से अंग्रेजी और अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद, तो ये भी आप कर लेंगे, बहुत कुछ नहीं है इसमें। और अगला पोर्शन है जिसमें बहुत सारे टॉपिक हैं, इसमें विलोम शब्द, पर्यायवाची और तद्भव तत्सम, क्षेत्रीय विदेशी शब्द भंडार और वर्तनी, अर्थबोध, शब्द रूप, संधि समास क्रियाएं, हिंदी वर्णमाला, शब्द रचना, विराम चिन्ह, वाक्य रचना, मुहावरे, लोकोक्तियां, उत्तर प्रदेश की बोलियां और हिंदी भाषा के प्रयोग में जो होने वाली अशुद्धियां हैं। ये कोई भी ऐसे टॉपिक नहीं है जो सामान्य स्तर पर अगर हाई स्कूल तक आपने हिंदी की पढ़ाई की है तो आप ना कर सकें। आप सारे क्वेश्चन इसमें आसानी से कर सकते हैं। अच्छे से यहाँ पे हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, हो जाएगा।
हिंदी निबंध का जो पेपर है ये भी 100 नंबर का पेपर है और यहाँ पर केवल दो निबंध आपको लिखने हैं, बिल्कुल लोअर सबऑर्डिनेट वाला ही पैटर्न है। दो सेक्शन में ये पेपर आपका बटा होगा। पहले सेक्शन में तीन टॉपिक हैं, साहित्य, संस्कृति, दूसरा है राष्ट्रीय विकास योजनाएँ क्रियान्वयन, तीसरा है राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सामयिक सामाजिक संस्थाएँ, समस्याएँ और निदान, और दूसरा पोर्शन जो है उसमें विज्ञान, प्राकृतिक आपदाएँ और उनके निवारण और कृषि वाला पोर्शन है। ये भी जैसे अपर सबऑर्डिनेट में होता है वैसे ही टॉपिक है। वहां और यहाँ में अंतर यह है, वहां 50-50 नंबर के आपको तीन निबंध लिखने होते हैं, लोअर सबऑर्डिनेट में दो आते थे, यहाँ पर भी इन्होंने दो ही ऐसे ही फॉलो किया है। आपको निबंध तीन तीन दिए जाएंगे दोनों सेक्शन में, लेकिन दोनों सेक्शन से लिखना होगा एक एक निबंध, ठीक है। यानी कि दो निबंध आपको टोटल करने होंगे छह में से, तो दो छह में से दो निबंध करना आपके लिए कोई बहुत बड़ा चैलेंज नहीं है, आप आसानी से इसको कर पाएंगे। कुछ निबंध की हम यहाँ पर प्रैक्टिस भी कर लेंगे। लेकिन सबसे पहले बात है कि प्रारंभिक परीक्षा को हम कैसे पास करें। तो प्रारंभिक परीक्षा जो अभी यूपी कमीशन ने अपर सबऑर्डिनेट के लिए है, यानी कि पीसीएस 2019 की मैं बात करूं तो उसमें बहुत कुछ सिखा दिया है उसने कि मैं अब सरल क्वेश्चन पूछने वाला नहीं हूं, रिपीटेड क्वेश्चन ज्यादा नहीं पूछा जा, जाएगा, रिपीटेशन बहुत ज्यादा नहीं होगा। तो अगर रिपीटेड क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, सरल नहीं पूछा जाएगा, तो ऐसी चीजों में सबसे ज्यादा जरूरी क्या हो जाता है, वो है कि हमको थोड़ा सा टेक्स्ट बुक की तरफ जाना पड़ेगा, टेक्स्ट बुक हमको पढ़नी पड़ेगी, कुछ किताबें अच्छी जो SYLLABUS को कवर करती हैं, या फिर हम ऐसे मटेरियल को पढ़ें, ऐसी चीजों को बार बार प्रैक्टिस करें जहां से प्रश्न हमारे बन जाएं। और उससे भी ज्यादा जरूरी हो जाता है कि हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें, है ना। और ये क्वेश्चंस तो जाहिर सी बात है कि जो ओल्ड ईयर के क्वेश्चंस होते हैं वहां से हमको मिलते हैं और इन क्वेश्चंस को हम तैयार करें, लेकिन इस लिहाज से तैयार करें कि उनसे हम अन्य जो क्वेश्चन है उनको कर सकें, ना कि उनको रट के हम बस ये सोचें कि अब हम वही क्वेश्चन वहां पे पाएंगे और उसको सही से सॉल्व कर देंगे। यानी कि पुराने रिपीटेड क्वेश्चन के भरोसे एग्जाम देने आप मत जाइए। रिपीटेड क्वेश्चन इस लिहाज से आप तैयार करिए कि आप उसके भरोसे अन्य क्वेश्चंस की तैयारी कर रहे हैं। जैसे एक ऑप्शन आपके आ, सामने आया जो कि उत्तर है, लेकिन चार ऑप्शन में से तीन ऑप्शन और दिए हुए हैं जो उत्तर नहीं है, तो आप उनका भी एनालिसिस करिए। इन सब कामों में मैं आपकी मदद करूंगा। हम लोग पूरी टीम जुटकर इस पर मटेरियल बनाना हमने चालू कर दिया है और इस पर इतने अच्छे से चर्चा करेंगे। हर टॉपिक पे क्लास निर्धारित होगी, क्लास निर्धारित करके और उसको अच्छे से डिस्कस किया जाएगा, उसका मटेरियल आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, जिससे कि ये एग्जाम आपका हर हाल में पास हो जाए, ठीक है। और जब आप प्री पास कर ले जाएंगे उसके बाद में मेंस की बात होगी। इसके लिए आपको टेस्ट सीरीज भी यहाँ पे प्रोवाइड कराई जाएंगी बहुत ही कम पैसे में, है ना। टेस्ट सीरीज पीसीएस के लिए भी हमने जो यहाँ पर दी थी वो टेस्ट सीरीज काफी कारगर रही है। जिन लोगों ने उसको ज्वाइन किया था उनके मैसेजेस आ रहे हैं कि जो पैटर्न आपने अपनाया था, जो पैटर्न आपने टेस्ट में दिया था वही पैटर्न यूपीपीसीएस प्री 2019 की परीक्षा में फॉलो किया गया, वैसा ही प्रश्न पत्र आया, क्योंकि मैंने मिक्स पैटर्न अपनाया था यूपीएससी के पैटर्न पे, साथ में पीसीएस के पैटर्न पे, और कुछ सरल क्वेश्चन भी मैंने उसमें शामिल किए थे। तो इस तरीके से पूरा पेपर हम लोगों ने, हमारी टीम ने सेट किया था। ऐसा ही कुछ हम यहाँ पर भी करने वाले हैं। और यहाँ पर भी जो वैकेंसी ये है उसमें भी ये जो तेरह गुना क्वालिफाई करने वाला कंडीशन है वो यहाँ पर भी लागू होने जा रहा है, यानी कि यहाँ पर भी कंपटीशन जो है वो टफ हो जाएगा, बहुत सरल नहीं रह जाएगा। तो अगर तेरह गुना ही लोग क्वालिफाई करेंगे तो प्री काफी टफ होगा, अगर जो प्री पास कर ले जाएगा तो मेंस में सिलेक्शन होने के चांसेस उसके बढ़ जाएंगे। जाहिर सी बात है, कम लोग अगर मेंस दे रहे हैं तो चांसेस बढ़ जाएंगे। तो हर हाल में आपको प्री पास करना है। यहाँ पर जो ये कोर्सेज हैं, यानी कि जो बात मैं टेस्ट सीरीज की कर रहा हूं, इसको थोड़ा सा बस यही है कि आप लोगों की कितनी रुचि है और कब से आप चाह रहे हैं। मुझे लॉन्च तो करना ही है, आप कब से चाह रहे हैं कि इसको स्टार्ट कर दिया जाए। इस चीज के लिए अगर आप चाहें तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है और इस पे आप कॉल भी कर सकते हैं। अगर व्हाट्सएप से काम चल जाए तो आप व्हाट्सएप पे मैसेज डाल दीजिएगा, बहुत ज़रूरी हो तो इस पे कॉल करके भी आप बात कर सकते हैं। हो सकता है कभी फ़ोन ना उठे तो बाद में इस पे रिप्लाई किया जाएगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आप ध्यान में रख के इस पे फ़ोन या मैसेज कर सकते हैं कि आपको कब से लग रहा है कि इसकी टेस्ट सीरीज चालू हो जाए, इसके कोर्सेज चालू हो जाएं, कब से आप ज़रूरत महसूस कर रहे हैं, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन आप दे दीजिए। बाकी हम जल्द ही आपको इस सारे कोर्स से कैसे आपको पार पाना है, एक रणनीति और बना के कैसे चीज़ों को कवर करना है, ये सब आपके सामने मैं प्रस्तुत करूंगा। हमारी टीम इस पे काम कर रही है। Thank you, thank you very much, all the best.